दोस्तों, बिहार शिक्षक भर्ती को लेकर बहुत ही बड़ी खुशखबरी है और ये जो खुशखबरी है दोस्तों, ऑफिशियल रोस्टर को लेकर जिलावार सीटों की संख्या कितना क्या है, चलिए ऑफिशियल नोटिस आप सभी देखिए। एक से पाँच, कक्षा एक से पाँच के लिए छः से आठ, आठ से दस, ग्यारहवीं बारहवीं में कितना क्या सीट है, किस विषय में, सभी चीज़ों के बारे में आप सभी को संपूर्ण जानकारी देने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों, फटाफट यहाँ से आप सभी ऑफिशियल नोटिस देखिए। तो ये रहा दोस्तों आपके सामने नोटिस, जो कि आज ही के डेट का है। यहाँ पर आप देख सकते हैं बिहार सरकार शिक्षा विभाग बिहार पटना और माध्यमिक शिक्षा निदेशालय। तो बाकी एक एक करके चलिए पूरा डिटेल्स नोटिस आप देखिए और सभी विषय में कितना क्या सीट है आप सभी देख लीजिए। यहाँ से ऑफिशियल आपको सारा कुछ पता चल जाएगा। एक से पाँच में कितना सीट है, छः से आठ, फिर नौ से दस, ग्यारहवीं बारहवीं कितना क्या सीट है, सभी चीज़ों के बारे में यहाँ से आपको संपूर्ण जानकारी मिलने वाला है। तो यहाँ पर देखिएगा तो छः मई 2023 के द्वारा कक्षा नौ से दस के अध्यापन हेतु तैंतीस हज़ार एक सौ छियासी, तो ये देखिएगा नौवीं दसवीं में जो है तैंतीस हज़ार एक सौ छियासी सीट हो गया। और ग्यारहवीं बारहवीं में तो ग्यारहवीं बारहवीं में दोस्तों अच्छा खासा सीट है, संतावन हज़ार छः सौ अठारह विद्यालय अध्यापक का पद स्वीकृत किया गया है। ये जो भर्ती है दोस्तों आप सभी को जैसा कि पता है कि बीपीएससी के माध्यम से आ रही है और इसके लिए आप सभी को एग्जाम देना पड़ेगा, एक एग्जाम होगा और इसके आधार पर आप सभी का सिलेक्शन होने वाला है। तो ये तो हो गया दोस्तों सीटों की संख्या। अब यहाँ पर बात करते हैं किस सब्जेक्ट में कितना सीट है, हिंदी में, इंग्लिश में, जीके से रिलेटेड जो भी सब्जेक्ट है, मैथ में, साइंस में, सभी विषय की सीटों की संख्या के बारे में देखिए। और यहाँ पर एक से पाँच के बारे में भी आगे आप लोगों को दिखाने वाले हैं, तो एक एक करके सभी चीज़ों के बारे में आप सभी देखिए। यहाँ पर देखिएगा दूसरे नंबर पॉइंट में तो उक्त स्वीकृत पद अंतर्गत तत्काल कक्षा नौ से दस तक के अध्यापन हेतु बत्तीस हज़ार नौ सौ सोलह विद्यालय अध्यापक और ग्यारहवीं बारहवीं के लिए देखिएगा तो संतावन हज़ार छः सौ अठारह विद्यालय अध्यापक का पद जिले का आवंटित किया जाता है और इससे संबंधित जिलावार विषयवार विवरणी अनुलग्नक एक दो में संलग्न है और संबंधित जिला के जिला शिक्षा पदाधिकारी द्वारा आवश्यकता अनुसार इसे विद्यालय को आवंटित किया जाएगा। ये हो गया। इसके बाद है जिलों को प्राप्त विषयवार विद्यालय अध्यापक के पद पर नियुक्ति एवं कार्रवाई। बिहार में जो नई नियमावली है बिहार राज्य अध्याप विद्यालय अध्यापक नियमावली 2023 के अनुसार यहाँ पर की जाएगी। और देखिएगा तो उक्त नियमावली 2023 के तहत विद्यालय अध्यापक के पद पर सीधी नियुक्ति की जाएगी और राज्य सरकार के अधीन सीधी नियुक्ति में सामान्य प्रशासन विभाग के द्वारा आरक्षण प्रभावी होगा। तो यहाँ पर क्या होगा दोस्तों कि महिलाओं को भी आरक्षण दिया जाएगा, general, E W S, B C, B C, S C, S T जो भी रिजर्व कैटेगरी है, कैटेगरी वाइज सारा कुछ सीटों की संख्या सब कुछ रहने वाला है।
ये जो भर्ती प्रक्रिया है दोस्तों बिल्कुल अब फाइनल चरण में है। तो यहाँ पर देखिएगा तो सैलरी को लेकर सब कुछ को लेकर पहले तो नियमावली बना, फिर सीटों पर भी स्वीकृति मिल गया। अब यहाँ पर ये फाइनल स्टेज में प्रक्रिया, फाइनल स्टेज में ये है दोस्तों, यहाँ पर सीट कितना है ये तो डिसाइड हो गया, अब किस कैटेगरी में कितना क्या सीट चाहिए ये अब डिसाइड होना है और ये इसमें ज़्यादा समय नहीं लगेगा। ये जैसे ही डिसाइड होगा इसके तुरंत बाद बीपीएससी को अधियाचना यानी vacancy भेज दिया जाएगा और बीपीएससी की ओर से एक सप्ताह में ही नोटिफिकेशन जारी कर दिया जाएगा और तीन चार दिनों में आप लोगों को syllabus के बारे में भी पता चल जाएगा कि इसका syllabus क्या कुछ रहने वाला है, कितना क्या क्वेश्चन पूछा जाएगा। जब ये भर्ती आई थी तो उसी समय आप लोगों को बताए थे कि यहाँ पर जो syllabus रहने वाला है बीपीएससी का जो पैटर्न है दोस्तों जीएस जनरल स्टडीज। अब आप सोच रहे होंगे इसमें जीके सिर्फ आएगा, तो ऐसा नहीं है दोस्तों। जनरल स्टडीज समान अध्ययन में मैथ भी आ जाता है, साइंस भी आ जाता है, सभी सब्जेक्ट इसमें है शामिल, तो सभी विषय से मिलाकर पूछा जाएगा। syllabus अगर आप डिटेल्स जानना चाहते हैं कहाँ से कितना क्या क्वेश्चन रहेगा तो कमेंट करके बताइए। नेक्स्ट वीडियो में आप लोगों को syllabus की संपूर्ण जानकारी देने वाले हैं, क्या कुछ रहने वाला है, कैसे क्या आपको तैयारी करना है। अब यहाँ से सीटों के बारे में देखिएगा तो यहाँ पर क्या है कि आरक्षण का प्रक्रिया यहाँ पर किया जाएगा और इसके बाद रोस्टर क्लियर किया जाएगा। तो देखिएगा तो उक्त नियमावली 2023 के तहत विद्यालय अध्यापक के पद पर सीधी नियुक्ति हेतु जिला स्तर पर रिक्त पदों की गणना कर रोस्टर क्लियरेंस के साथ आरक्षण कोटिवार अधियाचना शिक्षा विभाग द्वारा आयोग को भेजा जाना है। तो यहाँ पर देखिएगा शिक्षा विभाग आयोग यानी बीपीएससी को भेजेगा। तदनुसार जिला को आवंटित किए जा रहे सीधी नियुक्ति हेतु रोस्टर क्लियरेंस के साथ आरक्षण कोटिवार अधियाचना माध्यमिक शिक्षा निदेशालय को सिर्फ उपलब्ध कराया जाए। तो यहाँ पर देखिएगा दोस्तों पहले क्या था कि 20 अप्रैल तक सभी जिला से vacancy मंगाया गया था। ये आने के बाद यहाँ पर देखिएगा तो सैलरी सभी चीज़ों को लेकर सहमति मिल गया है और आज फिर से यहाँ पर 6 मई 2023 को क्या है कि अब फाइनल चरण यानी रोस्टर क्लियर करना है, किस कैटेगरी में कितना क्या सीट होगा, ये सब चीज़ें देखिएगा तो एक सप्ताह 10 दिनों में कंप्लीट होने के बाद तुरंत अधियाचना बीपीएससी को भेज दिया जाएगा और मई के लास्ट में ही दोस्तों बीपीएससी के माध्यम से ये भर्ती आ रही है और इसकी आप लोगों को पूरी तैयारी भी करवाने वाले हैं। तो अगर आप सभी चैनल पर पहली बार आए हैं दोस्तों फटाफट चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, जुड़ जाइए। अब यहाँ पर सीटों की संख्या विषय वाइज देखिए किस विषय में कितना क्या सीट है। तो यहाँ पर देखिएगा जिला का नाम है पटना हो गया, नालंदा, भोजपुर यहाँ पर जिला हो गया। इसके बाद हिंदी हो गया, अंग्रेजी, विज्ञान, गणित, सामाजिक विज्ञान, उर्दू, अरबी, फारसी, द्वितीय भारतीय भाषा और कुल यहाँ पर सीटों की संख्या। तो ये जो है दोस्तों कक्षा 9 से 10 के लिए है। तो पटना में देखिएगा तो ग्यारह सौ छियासी सीट हो गया, नालंदा में सात सौ तिरासी, पाँच सौ छिहत्तर, यानी आप देखिएगा तो यहाँ पर सीटों की संख्या जो है दोस्तों 500 से लेकर के हज़ार तक है। जहाँ पर जितना स्कूल है उसी अनुसार यहाँ पर देखिएगा सीट है और खाली पे भी डिपेंड करता है दोस्तों। तो यहाँ पर कुछ जिला में जैसे देखिएगा यहाँ पर सत्रह सौ चौरानवे, आप जिस जिला से आते हैं अपना जिला का यहाँ पर देखते चलिए, पटना हो गया, नालंदा, भोजपुर, बक्सर, रोहतास, कैमूर, गया, जहानाबाद, औरंगाबाद, नवादा और यहाँ पर लास्ट में सीटों की संख्या है विषय वाइज यहाँ पर एक एक करके दिया हुआ है। तो ज़्यादातर आप देखिएगा दोस्तों सीट जो है यहाँ पर है हिंदी भाषा पेपर से संबंधित यहाँ पर देखिएगा तो अच्छा खासा सीट है, लेकिन सामाजिक विज्ञान में चार सब्जेक्ट है। तो अगर इसमें मान लीजिए एक सौ तिरानवे ही सीट है तो सामाजिक विज्ञान में जो भी सब्जेक्ट संबंधित है सभी इसमें आ जाएंगे। बाकी हिंदी अंग्रेजी से अगर आप है तो आपको यहाँ पर अच्छा खासा बेनिफिट मिलने वाला है। इसके बाद यहाँ पर और अन्य जिला का देखिए तो सभी अड़तीस जिला का यहाँ पर है। यहाँ पर सत्रह सौ चौरानवे देखिएगा दोस्तों तो एक पूर्वी चंपारण में यहाँ पर है कि जो कि पंद्रह सौ से अधिक है, एक मुजफ्फरपुर में भी पंद्रह सौ सतहत्तर सीट है। इस तरह से और अन्य जिलाओं का आप एक तरह से देख सकते हैं। तो कुल मिलाकर ये जो सीटों की संख्या हो गया दोस्तों अड़तीसवां यहाँ पर मधेपुरा, सहरसा, बांका इस तरह से, तो बत्तीस हज़ार नौ सौ सोलह, ये जो बत्तीस हज़ार नौ सौ सोलह है दोस्तों नौ से दस के लिए हो गया। अब बात करते हैं यहाँ पर ग्यारहवीं से बारहवीं के लिए। तो ग्यारहवीं से बारहवीं के बारे में यहाँ पर देखिएगा तो है, लेकिन यहाँ पर क्या है कि इस लेटर में इस पीडीएफ को उल्टा करके अटैच कर दिया गया, तो आगे आप लोगों को सीधे फॉर्मेट में दिखाने वाले हैं। तो यहाँ पर शुरू में देखिएगा जिला का नाम है और ये ग्यारहवीं बारहवीं है। तो ग्यारहवीं बारहवीं में सभी सब्जेक्ट का अलग अलग है, बायो, केमिस्ट्री, मैथ, फिजिक्स यहाँ पर देख सकते हैं, economics, geography, history, home science हो गया, म्यूजिक और यहाँ पर फिलोसफी ये है, political science, psychology, sociology, yoga, literature का हो गया। इसके बाद यहाँ पर बिजनेस स्टडीज हो गया। इसके बाद यहाँ पर ईपीएस सब्जेक्ट है, एनआरबी, अरबी, इसके बाद बंगाली हो गया, Bhojpuri, computer science, English, Hindi, Magahi, Maithili, Pali, Persian, प्राकृतिक, संस्कृत, उर्दू। तो इस तरह से देखिएगा यहाँ पर इतने सारे सब्जेक्ट है और टोटल मिलाकर यहाँ पर सीटों की संख्या आप देखिएगा इसमें संतावन हज़ार छः सौ अट्ठारह सीट है। ये देख सकते हैं दोस्तों कितना अधिक सीट है। अब चलिए आप एक से पाँच प्राइमरी लेवल का देखिए, तो प्राइमरी लेवल का यहाँ से देख सकते हैं आप सभी विद्यालय अध्यापक के पद पर नियुक्ति हेतु जिलावार पदों का आवंटन। तो यहाँ पर क्या है दोस्तों कि प्राइमरी लेवल में सब्जेक्ट नहीं होता, यहाँ पर बस सामान्य विषय होता है। तो यहाँ पर देखिएगा सामान्य विषय तेरह सौ छप्पन, यहाँ पर अररिया जिला के अरवल, औरंगाबाद, बांका, बेगूसराय अलग अलग जिला का है और उर्दू का सीट है बांग्ला हो गया। तो कुल मिलाकर सोलह सौ उनासी यहाँ पर सीट है। उर्दू का भी देखिएगा तो अच्छा खासा यहाँ पर सीट है, तो जो उर्दू से संबंधित है उसको इसमें खास बेनिफिट मिलने वाला है। और अन्य चीज़ों के बारे में यहाँ पर आप देखिए, अन्य जिला के यहाँ पर आप देख सकते हैं। यहाँ पर शुरू में जिला का नाम है तो आप अपने जिला का देख सकते हैं। कुछ जिला में जैसे गया में देखिएगा तो तैंतीस सौ तिरानवे सीट है। अब आपको ये भी डाउट होगा कि क्या हम जैसे पटना से है तो क्या मुजफ्फरपुर में हमारा सिलेक्शन हो सकता है। तो इस बार क्या है दोस्तों कि ये ऑल बिहार लेवल पर रहने वाला है, जो आपका मार्क्स आएगा उसी अनुसार आपको ये मिलने वाला है और ये रेंडमली आपको ज़िला मिलेगा। ये नहीं है कि आप जिस ज़िला से उसी ज़िला में आपको मिलने वाला है। तो ये सब चीज़ें इस बार है, तो आपका कहीं भी सिलेक्शन होने वाला है। मुजफ्फरपुर में छियासी छियालीस सौ तिरासी सीट हो गया। इस तरह से आप देखिएगा तो प्राइमरी लेवल में जो सीटों की संख्या है दोस्तों उनासी हज़ार नौ सौ तैंतालीस है। आप यहाँ पर एक से पाँच का देख ले, उनासी हज़ार नौ सौ तैंतालीस। अब छः से आठ की बात करें दोस्तों तो छः से आठ में नाम मात्र का ही कुछ ही हज़ार सीट है, छः से आठ में ज़्यादा सीट नहीं है। इसके बाद नौ से दस में भी अच्छा खासा सीट है। इसके बाद देखिएगा तो ग्यारहवीं बारहवीं में अच्छा खासा सीट है, जो कि आप देखिए अभी शुरू में। तो यहाँ से आपको रोस्टर क्लियरेंस के बारे में सारा कुछ समझ में आ गया। अब आप सभी को वैकेंसी के लिए ज़्यादा इंतजार नहीं करना पड़ेगा, कुछ ही दिनों की बात है, बीपीएससी के माध्यम से भर्ती आ रही है। अभी से आप सभी मिशन मोड में तैयारी में लग जाइए और हम आप लोगों को पूरी तैयारी भी करवाने वाले हैं। तो देर किस बात की, फटाफट चैनल सब्सक्राइब कीजिए, जुड़ जाइए।